नमस्कार मित्रों मैं आपका मित्र दीपक तनेजा आप सभी का स्वागत करता हूं आपके सबसे लोग प्रिये चैनल योर काल चक्रा में मित्रों हम अपनी राशियों की सिरीज में जो है कन्या राशी पर आज बात करने वाले हैं कन्या राशी के विशे में आज हमें विस्तार से फिर से मार्व दर्शन के लिए हमारे बीच में आ हैं हमारी आदरनीय दीदी उत्रा दीदी नमस्कार दीदी आपका स्वागत है नमस्कार, नमस्कार दीपक जी, कैसे हैं आफ? सचीहर भापदा धिदी आपका आज हम कन्या राशी को ले लेते हैं कन्या राशी जैसा की नाम से भी आपको स्मठ में आजाता है ये बुद्ध की राशी है, ये भूतत्व की राशी है और द्वीस्वभावक राशी है, यह इसका मूल मंत्र है, द्वीस्वभावक, 12 साइं, और इस राशी का जो स्वामी है वो बुद्ध है, और बुद्ध जो है इसी राशी में उच्छी का भी होता है, लेकिन बुद्ध का जो परम मित्र है, शुक्र, वो इस राशी में निच यहां होते हैं तो यह शत्रुक्षेत्रु में, शनी के लिए यह मित्र की राशी है, अब बुध यहां उच्छा का होता है, इसका अर्थी यह है, कि वुध्य प्रदान व्यक्ति जो होते हैं, वो धन की अपेक्षा, बुध्धी को मात्व देते हैं, शुक्र का नीच का होना और बुद्ध का उच्छ का होना यही बताता है कि बुद्ध प्रदान व्यक्ति जो है धन ये रुपए पैसे लक्ष्मी इसकी अपिक्षा बुद्धी को जादा मात्व देते हैं और ऐसा कहा भी गया है उमरे शास्त्रों में की लक्ष्मी और सरस्वती जो है एक साथ नहीं रह पते क्योंकि आधियत्मी नहीं जो है वो ऐसा ग्यान जितना बाटते हैं उतना पड़ता है। तो इस लिए इस फरक के कारण ही शुक्र को यहां पर नीच का गया है। ब्द्ध जोप्स, विदय हैं, धन हैं वो हमें तर trillion की तरफ ले जाते हैं और जब कि बहुतिक शमताहि, बहुतिक ज्यान है वह हमें अम्रत्यों की तरफ ले जाते हैं इसके पीछे यह कारण है कि बुद्ध उचका होता है और शुक्र यहां पर नीच का होता है और एक चीज और है कि बुद्ध इस राशी में होकर भी, जो विथुन राशी में होता है, उससे अलग इसका स्वभाव माना गया है बुद्ध दूसके तरह के फल देता है या उनकी नेचर को बताता है व्यक्ती की और कन्याराशी में अलग, इसलिए यहां पर इसको उच्च का मानग्या है, शारिली गठन, जातेक जो है लंबा और सुगठ ही तो होता है, उसका जो बॉड़ी होती है, वो वेल प्रपोर्शन रहती है, वेडंगा वेडोल सा नहीं होता है, जब तक कि कोई ग्रहरी अकारत उ होते हैं, भाय, घनी और गुमावतार होती है, उसका वो तेजी से चलता है, इनकी स्पीड चाल में अच्छी रती है, और इनका पेट कभी नहीं बढ़ता है, लेकिन इनका पेट कभी भी बढ़ता हुआ, नहीं तेखा गया, और सक्री अराने के कारण यह अपनी उंब्र से हमेशा छोटे भी रतीत होते हैं, जो इनके उम्रोती है, उससे हमेशा कम दिखाई देते हैं, लंबी नाख होती है, जो उनकी चतुराई की निशानी है, लेकिन आखे जो हैं, आखों में चाला की नहीं दिखकर निश्पक्षता दिखती है, और बोलापन दिखता है, जो पश्चिमी देशों में, जो कन्या लगन वाले वेक्ती कहे रहे हैं, बहुती सुंजर, सुडोल और नीली आखों वाले कहें, पश्चिमी देशों, चरित्र, इनके चरित्र की विशेष्ता है, अस्थिर ग्राय है, बुद्य खुद बहुत फास्ट मूविंग प्लानेट है और राशी ये बुद्ध अस्थिर होने के कारण परिवर्ता शीर जो है, इनका सुभाव बानना गया है, बहुती जल्दी जल्दी चेंज परिवर्तन लाते हैं अपने जीवन में, और अकसर अपनी घर, अपनी नौकरी और अपना व्यापार भी बदवते रहते हैं, ये इ इनमें जन्मजाद प्रवरती होती है या आंतरिक प्रवरती होती है कि इनमें व्यापार की बहुत अच्छी समझ होती है, व्यापार को ये बहुत अच्छी तरह समझ सकते हैं और उसको हैं और शीग्र कामी जैसे गुद्ध, फास्ट मूविंग प्लानेट है, इसी प्रका वो भी फटाफट काम को खतम करें, लेकिन एक चीज इनकी और खासियत मानी गए है कि जब यह किसी चीज को समझाना शुरू करते हैं दूसरे वेक्तियों को, तो बहुत लंबे भाशन देना शुरू करते हैं और वेक्ति को बहुत बोर कर देते हैं, इस चीज से इनको बचना जाता है, उनको याद दिलाना बढ़ता है कि यहाँ अपने सब्जेक्ट पर आईए जो बारा, यह इनकी खासियत है, हलाकि इनका सेधान्तिक पक्ष जब छोनिटिकल पार्ट है, वो इनका काफी मजबूत रहता है, और तार्किक रहता है, और व्यभारिक तथा बेभाव जो भी मक्तव यह है, व्यभारिक प्रैक्टिकल रहे है और सेधान्तिक पक्ष मजबूत हो, तो इमें भी व्यभारिक पक्ष बीका बहुत अच्छा मानेगा, अगर आप थोड़ी सा अधानी ना रखें, है तो आपको आलोचना का शिकार दोना पड़ सकता है, इन लंबे- इन सब में यह सकसफुल रहते हैं, इनको ऐसे विभागों में जाना चाहिए, और यदि इनकी कुंडली में बुद्ध कमजोर हुआ, यह सब करते हुए, तो यह बड़े दुखी रहते हैं, असंतुष्ट रहते हैं, और इसके अतिरित काम को अधूरा में छोड़के उठ ज इनकी में, तो वो इन्हें हमेशा आगे बढ़ने की प्रेहना देगा, और जो भी काम यह शुरू करेंगे, उसको पूरा करेंगे, और उसका विशलेशन करके उसकी तह तक जाते हैं, अब हम देखते हैं कि भूतत्र की राशी है, यह कन्या राशी, तो व्यक्ति जो है, पै जो हम वर बढ़ाता सा पैसा अवश्य ही बचाकर रखते हैं, और जब यात्रा करते हैं, जो जो ट्रावल पर्से को अपने हैं, यहां। जूतों के अंदर जो मुझे पैसे पैसे रखते हैं, उनकी उछागते हैं, व्हुछ रखते हैं, व्हुछ दूसरे पर्स में से, तीन चार जगा पैसे को पांट कर रखने रखते हैं, ज़िक नगासे कुछ हो जाएं, तो दूसरी जगा तो पैसा मेरा बचा हुआ है. और चिठी पत्री यदे ये बेजते हैं, तो भी बहुत ही सावधान गाते हैं, क्योंकि पोस्ट करने से पहले भी चिठी को बार बार पढ़ते रहते हैं, कि कहीं कोई कमी तो नहीं है। और कारेसमाप्त करने से पूरू भी उसको बार बार चेक करना जो है, इनकी आदत होती है। इसके अतिरिती ये क्या करते हैं, कि जरासा इनको अगर सद्धी जो खाम भी हुआ ऐसे विक्तियों को, तो वो डॉक्टर के पास जाने से पहले अपनी पूरी हिस्ट्री जो बीमारियों की हिस्ट्री अब लिख कर ले जाते हैं, मतलब पूरा लंबा चोड़ा को समाल कर रखते हैं, और रोजमर्ना जो डेली काम है उसको भी जो रिफाइव बना कर रखना और अपने सहयोगी और कर्मचादियों से भी यही अपेक्षा रखते हैं, यदि वो करत लगने के नहीं होते हैं, तो वो इस तरह से काम नहीं कर पाते हैं, तो उनसे यह सबतु अब शनी यदि लगन को देखता है या लगनेश के साथ होता है, तो ऐसा व्यक्ति जो है आलसी होता है, और किसी भी कार्य को गंभीरता से नहीं लेना चाहता है, स्वयम तो कुछ नहीं करेगा, लेकि दूसरों से कार्य करवाएगा और दूसरों को इतना उपदेश देगा कार्य करने के लिए कि तुम ऐसे करो ऐसे करो और अपने जो दोस्त है वो भी बदलते रहते हैं, शनी के साथ यदी गुद्ध का संबड़, इसके अतिरित गुद्ध के कारण जो व्यक्ति है वो विज्ञान विषयों में गहरी रुची रपता है, विज्ञान विषयों में गुद्ध का स्वामी है, यह आकाश का अस्पताल बीमानी गई है, पेट का भी इससे संबड़ है, इसकारण जब भी जातक बीमार होता है तो उसकी अच्छा शक्ति क्षिन हो जाती है और वो अपनी बीमारी को बढ़ा चड़ा कर सोचता है और पेट पे उसका एफेक्ट पर उसके खाने पीने की रुच्छियों पर उसके पूरा प्रभाव आता है जब भी वेक्ति बीमारी को ऐसको ऐसा लगने लगता है कि अब तो मैं तो मैं ठीक ही नहीं हो पाऊंगा अब तो मैं जाऊंगा तो यह खुद ऐसे इनकी निच्छा देए कि ऐसे समय में यह चाह दिमाग में हमेशा कुछ नो कुछ चलता रहता है और उसको कुछ-कुछ बुरा करने में भी मज़ा आता है किसी की बुरा करना इसी का अहित करना इसमें मज़ा आता है और कस्प के बिलकुल एक नजदीक हो तो वेक्ति चोर, उचका, धूर्थ, चालाः और बद्वाश भ अध्यापक हो सकता है, लेखक हो सकता है, पुलिस या राजसुद, जो कस्टम विभाग हो सकता है, इसमें अधिकारी भी हो सकता है, हर्शल जो है विक्ति को खोजी दिमाग का बनाता है, शोध करने वाला, रिसर्च करने वाला, तो ऐसे रगती जो है विश्रेशनात्मक ब पुद्धी पाजाते हैं, हर्षर लेदी लगनपर होता है, तो कन्यालग्र में उत्पन जातक के हर्षर उनको श्रेष्ट संगीतकार भी बना सकता है, म्यूजीशियन भी बनाता है, गाणितग्य, मैथमेटिशियन, सांखी की स्टेटिस्ट्रीशियन, और पत्र का और वेग्यानिंग भी बना सकता है, जो नई नई रिसर्च करें, इसके अतिरित जातक को हसी मजाग थोड़े से पसंद आते हैं, दूसरों की मजाग उड़ाने में इनको मजा आता है, और जैसे मैंने पहले भी बताया कि अपने लंबे-लंबे संबादों से बोरियत पैदा कर देते हैं, यह इनकी कुछ कमी मानी गई है, और इनको दूसरों की बुराईयां गिनाने में बहुत आंदाता है, दूसरों की कमी यह बहुत जल्दी पकड़ भी लेता है, यह अच्छा नहीं है, यह अच्छा नहीं माना गया है दूसरों की कमीयों को देखना, अगर आप कमी देख रहे हैं तो उनकी अच्छाईयों को यह सब नर्वसनेस के लक्षन, शब करना, अपने आप पर भी शब कर सकते हैं, दूसरों पर तो करें युसे ही, और इनको हमेशा ये चीज़ ध्यान लगने चाहिए कि जब हम नया काम को शुरू करने जाने हैं, तो पुराना काम पहले खतम करें, उसके बाद ही नया काम करें और एक हर एक से सलान ही लेखते रहना चाहिए, अपनी बुद्धी से भी काम लेना चाहिए, इनको विशेश रूप से इसका ध्यान रखना चाहिए, वरना ये कन्फ्यूज रहेंगे, कन्या लगने वाले लोग अकसर क्या करते हैं, कि बहुत सारे डॉक्टरों से बाद्च इनको मन में राता है कि इधर उदर घूमने जाएं भटकें, भटकना जिसको पुन कह सकते हैं, अव्यत जाना, ये इनकी आदत है, घर बार बार बदलना, इने कर्क लगनवानों की तरह ही अच्छा लगता है, जैसे कर्क लगनवानों को भी पसंद है, और घर में सभी व्य अवस्थित हों ये इनको बहुत पसंद है, म्यवानों के सामने अपना बैस्ट ये प्दर्शित करें, ये भी इनकी इछा रहती है, लेकिन इनको ये पसंद नहीं आता है कि इनको भुज पर बुलाने के पश्रत ये जडिन बाश्रत बऌने बशिते हैं, और गयिक रिदित तो उसकी कीमत जल्दी जल्दी बढ़ती है क्योंकि गुरु चतुर्थ भाव का स्वामी है और गुरु की दशा अंतरदशा में इनको काफी जमीन खरीबना या बेचना या कुछ की दशा में इनको फायदा हो सकता है जमीनों से जीवन साथी या शादी वगरा के भी बाग ब पताया ये दो और इनको जीवन साथी लाइफ पार्टनर होता है वह भी जो है धार्मिग, इश्वर दे डरने वाला आग्याकारी, कानुन का पालन करने वाला और सच्चा होता है और उसके साथ इनको बेइध्य जीवन अच्छा बेती है ज्जे कि लिएसमीना और शुम्श बहती मेरा ऐसा चाहते हैं, जब इन्हों ने किसी का कुछ किया है, तो उनका ऐसान माना जाए है। और सभी लोगों के साथ ये लोग घुल मिलकर नहीं रह सकते हैं, लेकिन बदलना भी इनका सुभाव है, परिवरता है शीवता भी इनका सुभाव है, रोमैंस और विवा, इनकी अपने आदर्श होते हैं, जिन पर कोई कसौर्टी पर जब तक कोई खरानी उतरता तब तक इन जीवन साथी पसंद नहीं आता है, इसलिए ये जीवन साथी चुड़ने में काफी देरी लगा सकते हैं, बहुत देर लगते हैं पसंद करने में और ये बहुत एक सुख की अपेक्षा इनको ऐसा बुद्धिमान जीवन साथी चाहिए होता है, उसको अधिक बात्व देते ह इस चीज का उनको ध्यान करें और इसके अतरिक प्रेम में आलोचना के लिए भी कोई इस्थान नहीं है क्योंकि इनकी आदत है दूसरों की कमिया निकालने की उसके कारण इनके जीवन, पारिवारी जीवन में खटा बना सकता है, तो इनने थोड़ा ध्यान रखना चाहिए चोटी-चोटी बातों को इग्नोर करें, उनके ओपर ध्यान न दे और बुराई न करें, क्या होता है कईबा कि ये बुराई तो फट से कर देते हैं, जैसे फोर एक्जामपल अगर कुछ खाना बना है घर में, तो यदि उसमें कमी हुई तो उसको फट से बता देंगे कि आ यदि आप कमी निकाल रहे हो तो उसकी अच्छाई भी बढ़ाई भी उसकी कर, ये बहुत आवश्या है, जो कर देंगे के पुरुष होते हैं, वो अपने पारिवारी जीवन को या दामपत्ते जीवन को एक पार्टनर्शिप की तरह मालकर उसका निर्वान करते हैं, और इ इसके विप्रीद अध्यान करना, नई नई खोज करना भी यदि पसंद करते हैं, और यदि शादी के बाद ये फिर पत्नी की आवश्यत्ताओं को पूरा करने में पूरे लग जाते हैं, अपने स्वास से बोलेकर हमेशा शर्कित रहते हैं कि कई मैं बीमार न पड़ जाओ मैंने पहले भी बताया आपको कि नर्वसमेस का शिकार ये बहुत जल्दी होते हैं, इनके जीवन साथी जो होते हैं, देखिए सेकेंड हाउस जो है, पहां तुला राशी आती है, वो शुक्र वहा का स्वामी है, इसके अधिन सब्तम भाव का स्वामी गुरू है, और सुख देती हैं, और एजस्ट करने की कोशिश करती हैं, कन्या लगन वाली जो इस्त्रियां होती हैं, उनके बारे में उनने ये कहा है कि कुछ थोड़ा स्वार्थी, थोड़ा सा बोलने में अच्छे विचारों वाली नहीं मानी गई हैं, कंजूस भी होती हैं, और कंजूस और अपने सारे काम समभा पर पूरा करने की इनकी आदत होती हैं, पत्नियां है न, शारे लिक संबद्दों से परहिस करती हैं, इनको लगता है कि ये बहुती गलत चीज है, और ऐसा नहीं होना चाहिए, ऐसे में जो समझदार इनके जीवासाती होते हैं, वो इनको संझा कर नौर्मल स्थिती में जाने का प्रयास करता हैं, संतान, संतान जो है कन्या लगनवालों के संतान जो है सीमित होती है, क्योंकि पंचम भाव का स्वामी शनी है, और ये मतलब शनी जो है कम संतान देता है, इसके अधिरित ये संतान के प्रती प्रेम भी पूरा प्रदर्शित नहीं कर पाते, कर्या गणवाने, उनके प्रती जो कर्तवे हैं, वो अवश्य पूरा करते हैं, उनको अच्छी शिक्षा देते हैं, अच्छी गुन देते हैं, अच्छी जो शिक्षा रहती है, इसके तरिक्त, वो सब में वो नतीम करवाने में उनकी पूरी मदद करते हैं, ल कि इनके लिए ऐसा है कि बुद्र जो ग्रह है, वो समचालित कलता है, तो ज्वी सुमावद रह रहता है, इनकी जो राइटिंग होती है, वो दो लाइनों के बीच रहती है, थोड़ा लाइन के ऊपर, और इनका उपरी भाजू है, वो अच्छा विक्सित रहता है, और छोटी-चोटी नुकीली पंतियां रहती है, नोप निकालते हैं, कि आदत रहती है इनको, और पैन भी इनको नुकीले पसंद होते है, जेखन पतला होता है, और गोले बनाकर लिखना इनको पसंद नहीं है, तक वो कर सोचते हैं कि स्याही या एंक बरबाद हो रही है, उसके बाद है शुब दिल, अब शुब दिल में इनका जो भागेश अली दिन माना गया है, वो बुद्ध माना गया है, क्योंकि वो लगनेश है और दशमेश है, लगना और दशम्भाव का स्वामी है, बुद्ध सबसे अच्छा ग्रा माना गया है, इसके अतिरित क्योंकि वो शारिरिक स्वास्ती भी देता है और इनकी उन्नती में भी साहर देता है। इसके बाद आता है शुक्र, शुक्र जो है सेकेंड हुसलोड और नाइंध हुसलोड है। वो धनका और भागिया दोनों का स्वामी होकर दोनों चीज़ें प्रदान करता है। उसके अलावा शुक्रवार और बुद्ध का बुद्धवार। इसके बाद आता है इनके लिए गुरु को भी हम अच्छा मानते हैं, गुरुवार को, जो कि इनके लिए चतुरतमाव सुक्सुर्दा का घर, संपत्तिस, और सब्तमाव जीवन साथिका है। इसके अलावा इनके लिए अच्छा नहीं माना गया है, क्योंकि मंगलवार तीसरा और आठ्वे भाव का स्वामी है, तो यह विशेष रूप से छोटी-छोटी यात्राओं पर, पत्राचार पर, और मैर्तो पुर्न जो इंपोर्टन डॉक्युमेंट्स पर, अगर साइन कर तो इन्हें ध्यान रखना चाहिए, मंगलवार अच्छा नहीं है, इस चीज का हमेशा ध्यान करें, वो किसी भी ऐसे डाकुमेंट्स पर साइंग करके, परेशानी में पढ़ सकते हैं, संकट में पढ़ सकते हैं, इसके अधिरिक तिशलिवार इनके लिए देरी और इस तरह से सोभा ठीक एनका, एकावेश भाव का स्वामी है, इसके अतिरित, यदि गुरुवार का दिन जो है, वो निवेश करना, कहीं भी इंवेस्टमेंट करना और शादी, इत्यादी की बातचीत करने के लिए हिसाब से दृष्टी से ही अच्छा, शुभर रंग, शु अधी प्रयोग से यह बीमार पड़ सकते हैं, या चोटी-मोटी चोट भी लग सकते हैं, विशेश रूप से लाल रंग का प्रयोग विशेश रूप से, और व्यर्थ की परिशानियां भी खड़ी हो सकते हैं, इसके अतिरित, जैसे ही इनको लगेगा कि यह रंग अशुम ह और सफेद रंग इनके लिए भागेशा लिए क्योंकि वो शुक्र का रंग है और भागेश है और धनेश है, इसके अतिरित हरा रंग तो मैंने बताई दिया आपको, पन्ना पहनने से भी बहुत अच्छा है, इनके लिए पन्ना हरी रंग का ही है, और प्रमोशन बगेरा के जीवन साथी के सथ कंपाइटिबिलीटी की दरिष्टी से बहुत अठुन, 5 अंक बुद्ध का है, इसके अत्यरिकत दो अंक और साथ अंक वो चंद्रमा का है, ईनके लिए छे अंक इनके लिए शुक्र का है, और तीन अंक वो अच्छे नहीं मानिग का है, इनके बताया वे पहन सकते हैं, मोधी पहन सकते हैं, हीरा भी पहन सकते हैं, और चाहे तो कुखराज भी पहन सकते हैं, चाधिवादी के लिए या माग्याशन, इन सब के लिए, और इनके लिए गुरु जब कर्त राशी में ब्रह्मन करता है और विशेश रूप से अशलेशा नक्षत्र में ब पाइदा पहुचा सकता है, ये गोचर का गुरू. अब इनके जो उत्पाद हैं, वो इस प्रकार हैं, बाग बगीचे, गीले सुखे मैदान, यहां पर इनका निवास है कन्या राशी का क्योंकि भूमी की है, अनाज, अदाज के गोदाम, रेस्टोरेंट, पैंट्री, वो स्थान जहां सबजी और फल रखे जाते हैं, स्टोर रूम, उस्तकों की जगे हैं कि बुद्ध हैं इस राशी का स्वामी, प्रात्मिक चिकित्सा का सामान, फर्स्टेट का सामान रखना, लवाईयों के डिपे रखना, लाइबरेरी और डेरीफ, यह सब इनके स्थान बानेगे, इस तरह से हमारे लिए आज कन्या राशी का जो है विशलेशन सामाप्त। बहुत बढ़िया, एक बार फिर से आपने जैसे कहते हैं, पूरा सब कुछ सारी तरीके के रंगों को इकठा करके एक एक अच्छा सा गुलरस्ता बना के आप रखते हैंने जैसे, कोई चीज ऐसी नहीं होती, जो इनकंप्लेट हो, गहन अध्यन, उसके सासद उसको अध्यन भागय होता है विद्यारतियों का अगर जहां पर उनको बहुत प्रेम से, कोई अच्छे से, उनको सही से सिखा रहा हो, जो कि दुरबागय से आजकल नहीं हो रहा है, तो आप इतने स्ने और इतने प्यार से अपना सब कुछ उनको दे रहे हैं, मैं सभी से आजरे करू है, विद्यारता हमने पहले ही बताया कि विद्या बाटने से ही बढ़ती है, और नहीं बाटने से वो समाप्त हो जा, हमारी पूरवजों की बहुत सारी विद्या इसलिए समाप्त हो गए, क्योंकि उनको नहीं दी नहीं, या उनको योगया बात्र नहीं मिले, इते नहीं परा ह यह अगर सभी जने इस तरह से अपना पूरी इमानदारी से देने वाला और लेने वाला दोनों अच्छे आजए तो मेरा मानना है कि विश्व में जो अज्ञानता है और जो अंधिरे हैं वो सब अपने आप ही दूर हो जाएं सिर्फ एक दिया जलाने के जूरूत होती है वो जला रहे हो निश्चिद्र उसे एक दिया जो है वो अपने आपी एक सूरे के समान अपना पूरा अंदकार दूर करने की पूरा कारेगा देखिए वो एक श्लोक है मुले अभी याद आगया सांस्कृत का विद्या विवादाय धनमदाय शक्ति परिशाम पर पीड़नाय ख जो अपने का किस प्रकार करता है और उसके पास मद होता है बन होता है तो उसका किस प्रकार विद्या विवादाय जो दुष्ट है विद्या को वाद विवाद के लिए प्रयुक्त करता है धनमदाय उसके पास पैसा है तो उसमें वो इतराता रहता है शक्ति परेशाम पर पीडुना आये और उसको शक्ति मिली हुई है तो वो दूसरों को कश्ट देता रहा है रही है हमां करता है ये पुरोट ये दूसरों का परिरख्षम करते हैं और धन का दान करता है और शक्ति काश सभी दूसरों के अच्छा करने या बुरा करने है एकदम से सही आपने बहुत सही बात कही है काश सभी अपना हिजे बढ़ा करें और अच्छे मन से सब एक दूसरे के साथ ने और करना चाहिए जैलेसी नहीं होनी चाहिए कोई अगर कोई अच्छा कर रहा है तो उसके लिए खुश होना चाहिए, ना कि jealousy करके उसे चिड़ें आप जी, बिल्कुर खुश होना चाहिए खुश होना चाहिए कि चलो कोई तो है अपने को भी वैसा बनाने का कोशिश करें, वो बहुत अच्छी बात है बिल्कुर सही है तो यहां पर मैं सभी से आगरे करूँगा नोट्स बनाएं, जैसे मैं हमेशा कहता हूँ, अच्छा अच्छा होना है, नोट्स बनाएं, कुंडलियां लें, उन पर अपलाई करें, जो दिदी ने बताया है कि लगन और राशी दोनों अगर कन्या है, तो उसके अधार पर जो अपने अपने प्रभाब से अंतर आ जाता है, बाकी मार्गी उने बहुत अच्छे से सिखाया, दिखाया है, बस आप चलना शुरू कर दें, तो आप बहुत अच्छी एस्ट्रोलगी कर सकतें, दिर्शित दन्यवाद और आभार, नमस्कार.